मध्यपरदेश के मनावर में लोगडाउन के चलते किसानों को लाख रुपे का नुकसान हो रहा है आपको बतादे कि गर्मी के दिनों में लोगों को गर्मी और घबराहट से जल निजाद दिलाने वाला नीमू किसानों के खेतों में सडने लगा है बतादे कि करोना संक्रमन बिमारी के चलते देश में लोगडाउन लगने से किसानों के खेतों में व्यपारी नहीं पहुँच रहे हैं जिससे नीमू की फसल खेतों में ही सट रही है और ना ही लोगों तक नीमू पहुच पा रहा है ऐसा ही मामला मनावर के ग्राम अजन्दा में सामने आया है किसान ने एक हजार नीमू के पोधे लगाए थे जिसमें किसान ने तीन लाख रुपे से अधिक खर्च किये मगर लोगडाउन के कारण किसान कुछ भी मुनाफ़ा नहीं ले पाए हैं आलम यह है कि नीमू पेड़ों के नीचे गिर कर सट रही है इसी परकार से मनावर विधान सभा के कई किसानों को लाखु रुपे का नुकसान हो रहा है जैसा कि विधित है कि नीमू की सबसे ज़ादा जरूरत गर्मी के दिनों में लोगों को पड़ती है क्योंकि गर्मी के समय सबसे ज़ादा फायदमन नीमू होता है क्योंकि नीमू में विटामिन सी की सबसे अधिक मात्रा होती है जिससे लोगों के शरीर में रोगों से लड निम्बू के मेरे पास एक हजार पोदे लगे हुए निम्बू के और कोरोना वाइरस की वज़े से जो लागडान हुआ उसकी वज़े से मेरेको आट से नौ लाग रुपे का घाटा है कितना खर्चाया था इसको लगाने में आपको इसको हर वर्स तीन से साड़े तीन लाग खर्चाता है जो आपको नुकसान हो है इसके भरपाई किसे हो पाएगी किस तरीके से अब इससे उपर पाऊंगे वह तो अगर कोई सरकार तरफ से थोड़ी वह तराहत मिल जाए वही तरीका है बाकी तो पूरी निम्बू हें पर सल रहे हैं खराब हो रहे हैं या फिर सबसे जादा गर्मियों में ही चलते हैं और गर्मी में इसका सबसे जादा पेसा बनता है ऐसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बैल इकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइज, शेर और सब्सक्राइब करें हैं घर्ने वाल आज गराना एंड जोती गार्डन अजे बीडी बैंक्वेट्स एंटरप्राइब